नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। Administration of tribal areas chapter number 41 चल रहा है Laxmikanth का। यहाँ पे शेड्यूल्ड एरियाज मैं आपको समझा चुका हूँ, tribal areas मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। तो भाई ये पूरा जो शेड्यूल्ड एरिया वाला जो वीडियो है फिफ्थ शेड्यूल, उसको ज़रूर देख लीजिए। इस वीडियो पे आने से पहले मैंने आपको बताया था कि वो कौन से 10 स्टेट्स हैं जहाँ पे शेड्यूल्ड एरियाज एग्जिस्टेंट हैं और कैसे वो इन tribal areas से अलग हैं जो कि छठे शेड्यूल में आते हैं। तो भाई छठे शेड्यूल में ये जो अलग चार स्टेट्स रखे गए हैं, Assam, Meghalaya, Tripura और Mizoram, ये एग्जैक्टली चार स्टेट्स क्यों रखे गए हैं Sixth Schedule में अलग से? जब आप इसका रीजन समझोगे तब ओवरऑल आप इस एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट को समझ पाओगे। अगर आप बात करें tribal areas of in four north eastern states की, Assam, Meghalaya, Tripura एंड Mizoram, तो सबसे पहले पूछा जाता है कि भाई क्या रेशनैलिटी है कि आप केवल इन तीन स्टेट्स को बिल्कुल अलग से एक स्पेशल ट्रीटमेंट दे रहे हो। तो भाई देश की बाकी जगहों पे अगर आपको tribal areas आइडेंटिफाई करने हैं तो आपने पांचवें शेड्यूल के अंदर आइडेंटिफाई किए, इन चार स्टेट्स के लिए आपने छठे शेड्यूल के अंदर आइडेंटिफाई किए। रीजन ये है कि Assam, Meghalaya, Tripura और Mizoram ऐसे चार स्टेट्स हैं जहां पे जो ट्राइबल्स हैं उनका जो रहने का तरीका है वो अभी भी इन स्टेट्स के बाकी लोगों के साथ पूरी तरीके से जेल नहीं हो पाया है। कहने का मतलब क्या है कि मध्य प्रदेश के बीहड़ जंगलों में चले जाइए और कहीं ना कहीं वहां के ट्राइबल्स को देखिए, तो मध्य प्रदेश के जो ट्राइबल्स हैं वो कहीं ना कहीं थोड़ा-थोड़ा मध्य प्रदेश के बाकी अर्बन एरियाज में रहने वाले लोगों से सीख रहे हैं और उनकी तरह रहने की कोशिश कर रहे हैं, एटलीस्ट थोड़ी-थोड़ी प्रैक्टिसेस को इम्बाइब कर रहे हैं। लेकिन Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram ये चार ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे ऐसी ट्राइब्स मिलती हैं जो बिल्कुल भी मेन स्ट्रीम के साथ एसिमिलेट नहीं हुई है, वो अभी भी अपने पुराने तरीकों से चल रहे हैं और इसीलिए इनको बोला जाता है एंथ्रोपोलॉजिकल स्पेसिमेंट्स, मतलब एक ऐसा कल्चरल जीने का तरीका, एक ऐसी ट्राइब जो कि आज की नहीं है, आज से हजारों लाखों साल पहले की है। ठीक है भाई, तो यही बात यहां बोली जा रही है। The tribal in other parts of India have more or less adopted the culture of the majority of the people in whose midst they live. लेकिन the tribes in Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram on the other hand still have their roots in their own culture, customs and civilization. और इसीलिए इन चार स्टेट्स की ट्राइब्स को अलग तरीके से ट्रीट किया जाता है संविधान के द्वारा और बहुत ऑटोनॉमी दी गई है यहां पे रहने वाले लोगों को when it comes to self government. आगे बात करें Sixth Schedule में फीचर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है। आगे बढ़ने से पहले वही बात है दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो बिल्कुल कर दीजिए, लाइक करने में आपका कुछ भी नहीं जा रहा, अगर अब तक यहाँ पे देखा है तो कर दीजिए। शेयर और सब्सक्राइब कर दे चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप शेयर करके अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल के थ्रू भी बता सकते हैं चैनल के बारे में। आप खुद word of the mouth marketing भी कर सकते हैं। अगर एज अ टीचर आप मुझे थोड़ा कंसिडरेशन देना चाहते हैं तो ये ज़रूर करिए। अगर आप हमेशा से करते आ रहे हैं तो बिल्कुल करते रहिए, thank you so much. जो लोग नहीं कर रहे हैं उनको कह रहा हूँ प्लीज़ शेयर करें।
तो भाई various features of sixth schedule की अगर बात की जाए तो tribal areas in four states of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram have been constituted as autonomous district. भाई इनको ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट की तरह कॉन्स्टिट्यूट किया गया है। अभी बात की जाए कि ये ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट का मतलब क्या है। देखिए पहली बात तो आपको समझना पड़ेगा दोस्तों कि Assam, Meghalaya, Tripura और Mizoram, इनका पूरा इलाका Sixth Schedule के अंदर नहीं आता है। Assam, Meghalaya, Tripura और Mizoram में कुछ पॉकेट्स बटे हुए हैं और उनमें से सेलेक्टेड पॉकेट्स को ऑटोनॉमी दी गई है Sixth Schedule के अंदर। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप Assam स्टेट की बात करो तो Assam स्टेट में वो कौन कौन से इलाके हैं, मैंने शायद यहाँ पे इंक्लूड करना भूल गया हूं, मैं आपको बोल के बता दे रहा हूं, अगर आपके पास लक्ष्मीकांत है तो वहां पे भी लिखा हुआ। Assam में तीन ऐसे इलाके हैं, जैसे नॉर्थ चचार हिल्स डिस्ट्रिक्ट, कुछ लोग कचार प्रोनाउंस करते हैं, अब रियली सॉरी अगर मैं प्रोनाउंस गलत कर रहा हूं। दूसरा कार्बी एंगलोंग डिस्ट्रिक्ट, तीसरा बोडोलैंड टेरिटोरियल एरियाज डिस्ट्रिक्ट। तो Assam में तीन ऐसे इलाके हैं जहां पे ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट बनाई जाएंगी। Assam की सारी डिस्ट्रिक्ट्स ऑटोनॉमस नहीं है, याद रखिएगा। फिर Meghalaya की बात की जाए तो भाई Meghalaya में तीन इलाके ऐसे आते हैं, कौन कौन से? Khasi hills district, Jaintia hills district, Garo hills district. तो Assam में तीन, Meghalaya में तीन, Tripura में जो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट है वो कौन सी? Tripura tribal areas district. और Mizoram में जो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट है, एक है चकमा डिस्ट्रिक्ट, एक है मारा डिस्ट्रिक्ट, एक है लाई डिस्ट्रिक्ट। तो भाई ये है ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है भाई। तो इन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स को किस तरीके से आइडेंटिफाई किया गया? भाई ये वो इलाके हैं जहां पे कुछ ऐसी ट्राइब्स रहती हैं जो ट्राइब्स आज की डेट में पूरे उस स्टेट के साथ एसिमिलेट नहीं कर पाई हैं, वो कहीं ना कहीं अपने पुराने तरीकों में आज भी जी रहे हैं, इसलिए उन पुराने तरीकों के प्रोटेक्ट करना जरूरी है ताकि इन ट्राइबल्स को भी लगे कि हाँ भाई देश की सरकार इनके बारे में कुछ सोच रही है। अब जब ऑब्वियस सी बात है कि इनको कुछ स्पेशल प्रिविलेजेस दिए जा रहे हैं तो जो भी इनके ऊपर नियम कानून लगाए जाएंगे वो बिल्कुल क्रूड फॉर्म में नहीं लगाए जाएंगे, इनको काफी सारे रिलैक्सेशन दिए जाएंगे। बावजूद इसके ये लोग executive authority of the state के अंदर आते हैं। देखिए आप समझिए दोस्तों, executive authority of the state समझिए। स्टेट लेजिस्लेचर की अगर आप बात करो Assam के, तो Assam के स्टेट लेजिस्लेचर का हेड कौन है? Council of ministers headed by chief minister of Assam. ये council of ministers headed by chief minister को अगर कोई नया नियम कानून लेके आना है, कोई प्रॉपर लॉ लेके आना है, तो Assam की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से इनको कानून पास कराना पड़ेगा। मान लीजिए कुछ एग्जीक्यूटिव डिसीजंस, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव डिसीजंस में एक ही फर्क होता है। लेजिस्लेटिव डिसीजंस में आप नया लॉ और नई पॉलिसी बना रहे हो, एग्जीक्यूटिव डिसीजंस में आप डेली मर्रा की चीजों को करने के लिए नियम कानून बना के ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट कर रहे हो। तो जो एग्जीक्यूटिव पावर होती है ना स्टेट की, वो लिमिटेड लेवल तक इन डिस्ट्रिक्ट्स में अप्लाई होती है। मतलब ये नहीं कहा जा सकता कि स्टेट की कोई ताकत ही नहीं है इन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स में, बिल्कुल स्टेट की ताकत है इन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स में।
लेकिन गवर्नर को काफी ताकत दी गई है। गवर्नर को ताकत दी गई है कि वो इन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स को ऑर्गेनाइज कर सकता है, रीऑर्गेनाइज कर सकता है। रीऑर्गेनाइज करने का मतलब क्या है कि वो इन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स के एरिया के बाउंड्री को बढ़ा सकता है, इनके एरिया को कम कर सकता है, इनके नामों को बदल सकता है, इनकी बाउंड्रीज को डिफाइन कर सकता है। ऑब्वियस सी बात है, गवर्नर ये सब एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट का जो काउंसिल बनता है ना, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, उससे डिस्कस करने के बाद ये सब करेगा। एक और बात, कभी-कभी ये जो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट है ना, ये अपनी फंक्शनिंग में बहुत ज्यादा बड़ी हो जाती है। तो ऑब्वियस सी बात है, एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट जब बहुत बड़े इलाके को कैटर करती है और उस बहुत बड़े इलाके में बहुत सारी अलग-अलग ट्राइब्स रह रही हैं, तो एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स को छोटे-छोटे ऑटोनॉमस रीजन में भी तोड़ा जा सकता है। तो मैंने आपको बताया कि Assam में भाई तीन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स हैं, एक नॉर्थ कचार हिल्स डिस्ट्रिक्ट, दूसरी कामरी कार्बी एंगलोंग डिस्ट्रिक्ट, तीसरी बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट। तो अभी बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट के अंदर अगर अलग-अलग बहुत सी ट्राइब्स रख रही हैं तो उनको बहुत सारे रीजनल काउंसिल में, छोटी-छोटी रीजनल काउंसिल में तोड़ा जा सकता है। तो अब आपको यहाँ पे दो बॉडी बनती नजर आ रही है, एक तो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनती नजर आ रही है, एक रीजनल काउंसिल बनती नजर आ रही है। डिस्ट्रिक्ट काउंसिल क्यों? कि भाई टोटल दस ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बन रही है इन चार जगहों पे, Assam, Meghalaya, Tripura और Mizoram में। ठीक भाई, टोटल दस। तो Assam में तीन, Meghalaya में तीन, Tripura में एक, Mizoram में चार। इन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर कुछ ऑटोनॉमस रीजन बनेंगे। तो ये जो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट है इसकी एक डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होगी और इस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में तीस मेंबर्स होंगे। इन तीस में से चार मेंबर्स को गवर्नर नॉमिनेट करेगा और बाकी छब्बीस मेंबर्स को इलेक्ट किया जाएगा on the basis of adult franchise. यानी इस डिस्ट्रिक्ट का जितना इलाका होगा वहां पे जितने लोग रहते हैं वो लोग वोट डाल के अपनी काउंसिल चुनेंगे, छब्बीस लोग। और ये छब्बीस लोग ना बहुत ताकतवर होते हैं क्योंकि उस लोकल एडमिनिस्ट्रेशन में इन छब्बीस लोगों की बहुत चलती है। जो इलेक्टेड मेंबर्स चुन के आते हैं वो ऑफिस पांच साल के लिए रखते हैं। अगर काउंसिल को पहले, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल को पहले डिसॉल्व कर दिया बात अलग है, नहीं तो नॉर्मली वो पांच साल के लिए पावर में रहते हैं। और जो नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं चार, वो तब तक पावर में रहेंगे जब तक गवर्नर चाहता है कि वो पावर में रहे। ठीक है भाई, तो भाई डिस्ट्रिक्ट की अपनी पूरी काउंसिल हो गई। और अगर उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर, उस ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत सारे ऑटोनॉमस रीजन अगर बनाए गए हैं तो हर ऑटोनॉमस रीजन की अपनी एक अलग रीजनल काउंसिल होगी। ठीक है भाई, तो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल भी होती है, रीजनल काउंसिल भी होती है, और ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, रीजनल काउंसिल अपने अपने इलाके में काफी इन्फ्लुएंशियल होती है दोस्तों, क्योंकि इन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल और रीजनल काउंसिल से वहां के लोगों को ये आश्वासन मिलता है कि भाई आपका लोकल एडमिनिस्ट्रेशन आप खुद चला रहे हो, ऊपर की राज्य सरकार या केंद्र सरकार कोई भी चीज आपके ऊपर थोप नहीं रही है। तो इनके अंदर जो ज्यूरिसडिक्शन है उसमें ये अपने नियम कानून बना सकते हो। ज्यूरिसडिक्शन इनका बहुत ज्यादा है, तो जमीन पे नियम कानून बनाना, फॉरेस्ट पे, कैनाल वाटर पे, शिफ्टिंग कल्टीवेशन पे, विलेज एडमिनिस्ट्रेशन पे, inheritance of property, marriage, divorce, social customs, इन सब पे नियम कानून बनाने की ताकत है इन डिस्ट्रिक्ट और रीजनल काउंसिल्स पे। वो अलग बात है कि जो भी नियम कानून बनाए जाएंगे उन पे एसेंट ऑफ गवर्नर की जरूरत पड़ेगी।
अब आप बोलोगे भाई एसेंट ऑफ गवर्नर क्यों चाहिए? देखिए भाई, आपको ऑटोनॉमी दी जा रही है। इस ऑटोनॉमी का मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी करोगे। तो कल की डेट में आप ट्राइबल प्रैक्टिसेस के नाम पे ह्यूमंस की अगर बलि देने लगो तो भारतीय संविधान के अंदर इस चीज को परमिशन नहीं दी जा सकती। इसीलिए भाई आपको ऑटोनॉमी दी गई है, बट आप उस ऑटोनॉमी को एक लिमिट में एक्सरसाइज करेंगे, और अगर वो ऑटोनॉमी हमारे संविधान के बेसिक्स को ही वायलेट करने लगेगा तो ऑब्वियसली बात है उसको रोकना पड़ेगा। इसीलिए जो भी नियम कानून ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिल और रीजनल काउंसिल बनाएंगी उसको गवर्नर देखता है कि हाँ भाई संविधान के बेसिक प्रोविजंस के हिसाब से हैं, हैं तो भाई गवर्नर उसको अप्रूवल दे देता है। नॉर्मल कर केसेस में गवर्नर अपना अप्रूवल रोकता नहीं है। फिर बात की जाए, the district and regional councils within their territorial jurisdiction can constitute village councils और courts for trial of suits and cases between the tribes. तो भैया ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिल और ये रीजनल काउंसिल अपने अपने इलाके में छोटे छोटे कोर्ट बना सकती हैं, और ये कोर्ट क्या करेंगे, ये कोर्ट भाई ट्राइब्स के बीच में अगर कोई प्रॉब्लम हो गई तो एक ट्राइब की लड़ाई दूसरे ट्राइब से हो गई तो उनके बीच में मांडवली करवानी है, तो इस टाइप की चीजें करेंगे ये विलेज कोर्ट्स। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट और रीजनल काउंसिल काफी इन्वॉल्व होंगी ग्राउंड लेवल पे। तो भाई डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, रीजनल काउंसिल, इनके नीचे विलेज कोर्ट्स होंगे, वो विलेज कोर्ट्स अपने नियम कानून बताएंगे। उन विलेज कोर्ट्स के अगेंस्ट जो अपील जानी है वो ऑब्वियस सी बात है इन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल या रीजनल काउंसिल के पास जाएगी। अब यहाँ पे एक बहुत खास बात है, हाई कोर्ट का जुरिस्डिक्शन किस हद तक है। मान लीजिए किसी डिस्ट्रिक्ट काउंसिल ने या रीजनल काउंसिल ने अपना कोई जुरिस्डिक्शन सुनाया कि हाँ भाई इस ट्राइब में ये लड़ाई हुई है तो हम यहाँ पे ये सजा सुनाते हैं। ऑब्वियस सी बात है हमारा जुडिशियल सिस्टम इंटीग्रेटेड है, तो भाई नीचे के कोर्ट ने कोई सजा सुनाई है तो ऊपर का कोर्ट उसको रिव्यू कर सकता है। हाई कोर्ट के पास किस हद तक ताकत है इन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल और रीजनल काउंसिल द्वारा डिसीजंस को रिव्यू करने का, वो डिसाइड करने की ताकत गवर्नर के पास है। गवर्नर डिसाइड करेगा कि किस हद तक हाई कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन, अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन जाएगा इन सूट्स और केसेस के ऊपर जो कि इन डिस्ट्रिक्ट और रीजनल काउंसिल के एम्बिट के अंदर आ रहे हैं। फिर भाई इन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के पास और भी बहुत सी ताकत होती है। ये लोग प्राइमरी स्कूल बना सकते हैं, स्टैब्लिश कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, डिस्पेंसरीज, हॉस्पिटल्स बना सकते हैं लोअर लेवल पे, मार्केट्स, फेरीज, फिशरीज, रोड्स। तो डिस्ट्रिक्ट में ये सब चीज़ें बनाना, और ये सब चीज़ें बड़ी चीज़ें हैं, छोटी मोटी चीज़ें नहीं। लिटरली एडमिनिस्ट्रेशन इनके हाथ में रहता है। लिमिटेड क्रिमिनल ज्यूरिसडिक्शन भी है इन डिस्ट्रिक्ट और रीजनल काउंसिल्स के पास। फिर भाई इन इलाकों में मनी लेंडिंग किस प्रकार से की जाएगी, नॉन ट्राइबल्स इन इलाकों में किस हद तक आके ट्रेडिंग में इन्वॉल्व हो सकते हैं, मनी लेंडिंग में इन्वॉल्व हो सकते हैं, इस चीज़ के ऊपर भी नियम कानून बनाने की ताकत है डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के पास। लेकिन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल इन चीज़ों में जो भी नियम कानून बनाएगा उसके ऊपर गवर्नर के फाइनल अप्रूवल की जरूरत पड़ेगी। गवर्नर के अप्रूवल के बिना उनको मान्य नहीं माना जाएगा।
अब बात यह है कि डिस्ट्रिक्ट और रीजनल काउंसिल को पैसा तो सरकार की तरफ से आएगा, लेकिन इन डिस्ट्रिक्ट और रीजनल काउंसिल को कुछ लिमिटेड टैक्सेशन की भी ताकत दी गई है। तो लोकल लेवल पे लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट करने की ताकत डिस्ट्रिक्ट और रीजनल काउंसिल के पास है। कुछ स्पेसिफिक टैक्सेस को इम्पोज करने की ताकत इन डिस्ट्रिक्ट और रीजनल काउंसिल्स के पास है। फिर उसके बाद ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, the acts of parliament and और the state legislature do not apply to autonomous districts and autonomous regions or apply with specific specified modifications and exceptions. मतलब पार्लियामेंट के और स्टेट लेजिस्लेचर के जो एक्ट हैं वो इन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स और ऑटोनॉमस रीजन पे या तो अप्लाई नहीं करेंगे या कुछ एक्सेप्शंस, कुछ रिस्ट्रिक्शंस के साथ अप्लाई करेंगे। अब सवाल ये उठता है कि ये रिस्ट्रिक्शंस कौन लगाएगा, गवर्नर लगाएगा या प्रेसिडेंट लगाएगा। अब देखिए दोस्तों, अगर आप Assam की बात करो तो Assam में अगर पार्लियामेंट द्वारा बनाया गया या स्टेट लेजिस्लेचर द्वारा बनाया गया कोई नियम कानून है तो भैया वो Assam में कितना लगेगा कितना नहीं लगेगा, इस चीज को डिसाइड करने की ताकत गवर्नर के पास है। तो चाहे पार्लियामेंट द्वारा बनाए गए नियम कानून हो, चाहे स्टेट के लेजिस्लेचर द्वारा बनाए गए नियम कानून हो, वो किस हद तक Assam के अंदर की डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स पे अप्लाई होगा ये डिसाइड करेगा Assam का गवर्नर। वहीं पे अगर आप Meghalaya, Tripura और Mizoram की बात करेंगे तो Meghalaya, Tripura और Mizoram में पार्लियामेंट बना बनाए गए नियम कानून कितना लगेगा कितना नहीं लगेगा ये डिसाइड करने की ताकत राष्ट्रपति के पास है। और स्टेट लेजिस्लेचर द्वारा बनाए गए नियम कानून कहां पे, Meghalaya, Tripura, Mizoram में कितना लगेगा कितना नहीं लगेगा ये Meghalaya, Tripura और Mizoram के रिस्पेक्टिव गवर्नर डिसाइड करेगा। तो Assam में चाहे नियम कानून पार्लियामेंट ने बनाया हो चाहे स्टेट लेजिस्लेचर ने बनाया हो, वो Assam के डिस्ट्रिक्ट काउंसिल और रीजनल काउंसिल्स में किस हद तक लगेगा इस बात को डिसाइड करने की ताकत गवर्नर के पास है। और Meghalaya, Tripura, Mizoram में पार्लियामेंट द्वारा बनाया गया नियम कानून किस हद तक लगेगा इस चीज को डिसाइड करने की ताकत राष्ट्रपति के पास है। और स्टेट लेजिस्लेचर द्वारा बनाए गए नियम कानून किस हद तक लगेगा इस चीज को डिसाइड करने की ताकत गवर्नर के पास है। ठीक है भाई, उसके बाद आखिरी पॉइंट देख लेते हैं, सिंपल सा है आखिरी point. The governor can appoint a commission to examine and report on any matter relating to the administration of autonomous districts or regions. He may dissolve a district or regional council on the recommendation of the commission. भैया ऑटोनॉमस और डिस्ट्रिक्ट काउंसिल सही तरीके से काम कर रही है नहीं कर रही, इसके ऊपर तो बातचीत करनी पड़ेगी भाई, देखना पड़ेगा। तो भाई गवर्नर समय समय पे एक कमीशन अपॉइंट कर सकता है जिसको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाएगी कि भाई आप पता करिए कि इन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स में जो काउंसिल बनी है, जो रीजनल काउंसिल्स बनी है, ये कैसे काम कर रही है।
क्या ये सही तरीके से काम कर रही हैं। मान लीजिए ये कमीशन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के काम करने के तरीके पे या रीजनल काउंसिल पे काम करने के तरीके पे सवाल उठाता है, कुछ गलत बताता है, तो गवर्नर इन डिस्ट्रिक्ट और रीजनल काउंसिल्स को डिसॉल्व भी कर सकता है। ऑब्वियस सी बात है, गवर्नर उनको डिसॉल्व करने से पहले प्रेसिडेंट से परमिशन जरूर लेगा। तो ट्राइबल एरियाज आपको समझ में आ गए होंगे और आपको ये समझना जरूरी है कि भाई पांचवें शेड्यूल में भी ट्राइबल एरियाज रखे गए, छठे शेड्यूल में भी ट्राइबल एरियाज रखे गए। तो छठे शेड्यूल वाले ट्राइबल एरियाज को एक्सेसिव रिस्ट्रिक्शन से छुटकारा क्यों मिला है, इनको एक्सेसिव फ्रीडम क्यों दी गई है, ये मेन चीज है। अगर आप ये समझ जाते हो, छठा शेड्यूल आपको समझ में आ जाएगा और आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि रिसेंटली बहुत सारे स्टेट्स जैसे कि Ladakh, union territory of Ladakh, state of Arunachal Pradesh, ये छठे शेड्यूल में अपने आप को इंक्लूड करना चाहते हैं, पांचवें शेड्यूल से ये खुश नहीं है। क्यों नहीं खुश हैं, इसके बारे में भी आपको पता चल ही गया होगा। So thank you for watching friends, I hope आपको वीडियो समझ में आ गई हो। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स भी हैं, तीन ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं यहाँ पे। एक है आपका आर्टिकल 244 जो कि एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ शेड्यूल्ड एरियाज और ट्राइबल एरियाज की बात करते हैं। एक है आर्टिकल 244 ए जहां पे Assam में ऑटोनॉमस स्टेट को फॉर्म करना, मतलब Assam में कुछ ट्राइबल एरियाज बनाना और local and creation of local legislature और council of ministers. Article 339 control of union over the administration of scheduled areas and welfare of scheduled tribe. तो आर्टिकल नहीं भी याद रहेंगे तो चलेगा। अगली वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों इलेक्शन कमीशन के बारे में। पार्ट सेवन शुरू हो जाएगा लक्ष्मीकांत का, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी शुरू हो जाएंगी, जिसमें सबसे पहले डिस्कस करेंगे election commission. Thank you for watching, have a great.